नमस्कार मैं हूनीलू तो क्या इसरेल एरान पर हमला करने से हिचक रहा है और इस हिचक के पीछे क्या किसी तरह का कोई डर है आज इसी पर हम बात करेंगे कि आखिर क्या वज़य है कि इरान के इतने बड़े हमले के बाद भी अब भी जो इसरेल है वो चुप बैठा है इसी इरान के लिए कसी तरह से कोई strategy अब तक दिखाई नहीं दे रही है इसरेल की यह जो हिचक है यह जो चुप पी है यह जो हमला ना करने वाली strategy है इसको आप किस तरह से देखते हैं एक बात तो साफ है कि इरान ना तो लिबनन है और इरान ना गाजा है यह दो इलाके ऐसे है लेवनन और गाजा में जहां इसरेल का जब मन हुआ जहां जरूरत पड़ी उसने अपने फाइटर प्लेंस भेजे वहां पे मिजाइल से टारगेट किया और तबाही मचा दी लेकिन इरान के साथ ये नहीं हो सकता इरान जो है उसको वह एक मजबूत कंट्री है पारफुल लेकिन जो आप ये कह रही है इसकी इंटरनेशनल मीडिया में सोचल मीडिया में काफी चर्चाए है कि आखिर इस्रेल हमला करने से क्यों देर हो रही है क्या इसकी पीछे की वजह क्या है लेकि हम आपको बताते है मैं आपके साब दो चीजे शेयर करना चाहूँगा एक तो अगर आप इस पर हमला नहीं करते हैं तो हम आपको सेयन मदद और बढ़ाएंगे हम आपको फाइनेशल मदद और बढ़ाएंगे अब आप समझते है यह बड़ी अजीव स्थिति अगर ऐसा है देखिए हम यह दावा नहीं करते कि यह सच है नहीं है लेकिन कुछ एजनसी कुछ न्यूज सोशल मीडिया में इस तरह की चर्चा है कि अमेरिका की तरफ से कहा गया है इसरेल को कि आप देखिए आप जो है वो इरान की नुकलियर साइट्स पर हमला मत कीजिए तो अमेरिका तो बाइडन पहले ही कह चुके है बाइडन तो सर्वजनी कर देखते हुए कि कहीं ऐसा ना हो कि इसरेल जिस तरह से तावड तोड़ हमले कर रहा है और अमेरिका की बात नहीं सुन रहा है कर इसी को को इक बड़ी गलती ना कर दे बिल्कुल हां मैं इसी पहारा है कि जैसे होता है कि आप किसी पच्चे को आप प। बहेज रहे है और कहरहे है कि ऑ़ कि तरफ से यह कहा जाये नितन यहों को इस्रेल को कि आप जो है वो निशाना मत बनाईएगा हम बदले में आपको जो है वो फाइनेंशल एड भी देंगे और आपको सेहन निसायता भी देंगे अब देखिए असल में है क्या एक इन वह मैं आपको बयान बनाता हूं बताता हूं इनके जो चीफ है इनका एक बयान आया है इनोंने कहा है कि इस पूरे क्या इस्रेल को इरान के नुकलियर साइट्स पे हमला करना चाहिए या वो कमला करेगा या नहीं करेगा जो बाइडन और अमेरिका इस बात को अच्छी तरह से जानता है कि अगर इरान के नुकलियर साइट्स पे हमला होता है तो उसका परिणाम भयंकर युद्ध होगा वो ऐसा कोई आसान छोटा युद्ध नहीं होगा लिबनन की तरह की जो है बस आपने स्ट्राइक कर दी और बात खतम हो गई उसके बाद जो परिणाम होगे वो भयंकर होगे और देखी यही वज़ा है जो यह C.I.H. Chief William Burns कह रहे है वो यही कह रहे है कि आगर आपने कुछ miscalculation कर लिया तो फिर परिणाम देख लिए क्या होगा अगर पीछे हम थोड़ा जाके देखे अमेरिका ने कई बार Netanyahu को या इसरेल को बहुत बार चिताया लेकिन उसकी बात ना मानते हुए कई बार उसने ऐसे कदम क्या आपको लगता है कि यही वज़ा है कि इस तरह का प्रलोभान एक तरह से लोव या फिर लालच दिया जा रहा है Netanyahu और इसरेल को कि भाई ऐसा कुछ ना कर दे जिसे कुछ बड़ा विद्वन सक हो जाए बिल्कुल सही कह रहे हो आप देखिए एक तो इसरेल के जो डिफेंस मिनिस्टर है योव गिलेंट वो 24 गंटे की यातरा पे आज अमेरिका में है वो 24 गंटे के लिए अर्जेंट यातरा पे अमेरिका गए है और वहाँ पे युएस डिफेंस सेकेटरी जो है रक्षा मंतरी है लॉयड ऑस्टिन इनसे उनकी मुलाकात होगी तो आप ये मान के चलिए कि अगले 24 गंटे में ये बात तय हो जाएगा कि इसरेल क्या करने वाला है या फिर वहां के ओयल रिफाइनरीस पे हमला कर देगा मुश्किल है बहुत मुश्किल है मतलब अमेरिका की पर्मिशन के बिना इतनी बड़ी हरकत करना इतना बड़ा अटैक करना इसरेल के लिए अबसे बड़ा सपोटर तो अमेरिका ही है यह बहुत बड़ा खतरनाक होगा देखिए उसकी वज़ा क्या है बार बार अमेरिका इस चीज से जो बच्चिन कह रहा है कि आपको नुक्लिर साइट पर अटैक नहीं करना चाहिए कि इरान और रूस ने मिलके एक फाइट उड्रील बी शुरू कर दिया बड़ा है और ऐसी ख़बरे है कि ऊपिग आज़नेकर बारा कि आरन के काई फाइटर पाइलेट जो है इस समय रशय तो रूस में है और वहां पर एक परकार कि वार प्रैक्टेस चल रहा है एरान एक तो दूसरी तरह भी कुल कर रहे है, रूस नहींकि तो सपोर्ट पूरी तुरह है लेकिन फुरी in कर दो नहीं कर दोॉप पूरमा चाहिए है, लेकिन अजले के कि तो जो इरान में अचानक से भुकम आया था 4.5 रिक्टर स्केल पे तो ये कहा जा रहा था उसमें दो अनुमान चल रहे थे एक तो ये कि इरान ने नुकलियर टेस्ट कर दिया और उस तरह से कई मीडिया में ये भी चर्चाए अचानक से छिड़ गई थी कुछ घंटे के लिए कि कहीं ये इसराइल ने तो कहीं इरान के किसी नुकलियर साइट पर टेक नहीं कर दिया और इसको लेकर अचानक से चर्चाएं चली लेकिन फिर एरान की तरफ से साफ किया गया कि ऐसा कोई हमला हम पे नहीं हुआ है फिर उस चर्चाओं पर फिर विराम लगा तो देखिए पर सो चार दिन पहले धंकी दे दिया है कि अगर साउथ कोरिया कि हमारे खिलाब किसी तरह का एग्रेशन करता है तो हम तो सीधा नुकलियर हमला कर देंगे तो उधर से किम जॉंग जो है वो भी इरान की मदद के लिए खड़े हैं पुतिन तो साथ में खड़े हैं और चीन के वां इसके बात से हमला करना यह जाता है ंख लूगार जाता है उसके बात पर उसके बात हमला करना असान नहीं है मतला उसके बात पर आप बहुत कैलकुलेशन इसी की बात जो C.I.A. चीफ और ऑच जो आपने जड़ा से मिस्कैलकूलेशन किया तो यह बड़े अगर आप इनकी सैन शम्ताओं की तुलना करें, तो देखिए, अगर हम सैनिकों की ग्राउड फोर्सेश की बात करें, तो इसरेइल के पास 6,70,000 जो है वो फोर्सेश हैं और एरान के पास 11,80,000 जो ग्राउड फोर्सेश हैं. यहां पर सबसे ज़ादा मतलब कहते हैं कि जो उनके पास फोर्सेश हैं, ग्राउड पे हैं वो ज़ादा है एरान के पास है, और इसरेइल के पास है, एरान के पास 11,00,000 आप देखिए कि अच्छा, एर फोर्स के मामले में जो है वो 89,000 जो टोटल लोग हैं वहाँ पे उसी तरह थल सैनिकों की अगर बात होए, तो पांच लाग 26,000 सैनिक जो है वो इसरेइल के पास है, और करीब 3,500 जो है इरान के पास है, नौ सैनिकों की बात हो तो 19,500 जो है वो इसरेइल के पास है, और 18,500 जो है वो इसरेइल के पास है, वैसी लडाकु विमानों की बात हो तो 241 fighter planes जो है वो इस्रेल के पास है एक सो छासी इरान के पास है transport विमान जो है वो 12 इस्रेल के पास है 86 इरान के पास है helicopters 146 इस्रेल के पास है 129 जो है वो इरान के पास है अगर tanks की बात हो तो 1370 tanks इस्रेल के पास है और 1900 से ज़्यादा tanks इरान के पास है देखिए हम कहना यह चाह रहे हैं कि यह जो आकड़ा हमने एक बताया बताने का पीछे का मकसद यह है कि लिबनन में जो इस्थिती है आप देखिए लिबनन में इसराइल लगातार हर रात बंबारी हो रही है पूरे बेरूत में स्ट्राइक हो रही है दक्षनी लिबनन में ब कि रूस ने अपना एक मजबूत एर डिफेंस सिस्टम इरान को दे रखा है। इसको भी कैसे चैनल करना है। कहते हैं युद से कई साल पीछे कोई देश चला जाता है और वहां से उबरने में उसको अच्छा खासा वक्त लगता है लेकिन सवाल यह है कि नितन याहु तो बदला लेना चाहते हैं इस्रेइल जो है वहां की सेना कह रही है कि जगा भी हम तै करेंगे वक्त भी हम तै करेंगे नितन याहु के ऊपर भी बड़ा एक दबाव है देखिए इरान के तरफ से 180 बेलिस्टिक मिजाइल फायर हुई जो इस्रेइल पर गिरी है कई आईरन डूम ने उसको खतम भी किया लेकिन बहुत सारी मिजाइल गिरी भी है जिसमें बहुत तबाही की तस्वीरे भी सामने आई अब तक जो उनके बंधक थे उनका अब तक कुछ पता नहीं चल पाया है इतना विद्वन्स हुआ है चाहिए वो गजा में हो या फिर लेब्नान में हो लिकिन इसको आईसा लगता है कि मुद्दा पीछे चूड़ गया जो बंधक चुड़ाने वाली बात थी वह पीछे चूड़ गई है और यह बंदक वाली सिच्वेशन है यह तो एक तरफ चूड़ गई है अब यह लिबनन वाला फ्रंट खुला हुआ है यहां पर लडाई चल रही है और उसके बाद अब इरान एक जो नई चीज सामने करता है कि एक मीटिंग हुई है जिसमें नेतन याहू थे योव गेलंट थे उनके पूरे आईएएफ की चीफ और जितने अधिकारी थे और उसमें एक प्लान तयार किया गया है देखिए जो यह भीतर खाने की बाते हैं जैसे जो सोशल मीडिया में चर्चा में आती है या जो अखबारों में किस तरह से हां ऐसा स्पेकुलेशन है कि इसरेल की तरफ से शायद अब इरान के नुकलियर ठिकानों पर हमला ना हो क्योंकि अमेरिका इस बात के लिए तयार नहीं है और देखे ठीक है यह तो हमने बात की और यह भी कहा जा रहा है जो मैं आपको बताना जा रहा है कि जो आयर जीसी है वहां की जो सेना है इरान के जो सेन ठिकाने है जो एयर बेसेस हैं और जो नेवल पोर्ट से हो सकता है कि अगले कुस दिनों में उनको इसरेल की तरफ से बैलेस्टिक मिजाईल से निशाना बनाया जाए जाए एक खबर और आए कि पहली बार तो एज़िए बॉल्ला ने लेबनान को लेकर कहा है कि अब इस पर युद्भ राम होना चाहिए बिना गज़ा को सामने रखे वे वहां के विधवन्स को सामने कि इससे पहले हमने देखा इस्वल्ला लगातार ये कहता रहा कि एगर इसराइल हमने नहीं रोकेगा गज़ा पर वो किसी तरह की बादश्यत नहीं करेंगे लेकिन यह पहले पहले मौका है और पहली बार है कि वह भी कह रहा है कि अब लेब्ड़ान में हमने बंद होने चाहिए तो इसलिए मैं कह रही हूं कि युद्ध को इनहीं चाहता है क्योंकि यहां से युद्ध और ज्यादा कह सक कि इसलिए अपील की गई थी कि फौरन जो है सीस फायर होना चाहिए उसकी वज़ा है कि पूरे साउथ लिब्ड़न में और बेरूत में बहुत जबरदस्ट जो है तबाई हुई है लाखों लोग बेगर हो गए हैं जो कि यहां से घर छोड़ने के लिए मजबूर हैं बहु तो देखिए चाहे बात इसरेल की हो चाहे लिब्डन की है जब भी कोई युद होता है तो दोनों तरफ भी बड़ा भीशन नुकसान होता है तो यह बात तो बिल्कुल सही है कि सीस फायर फॉरन होना चाहिए रोकने की कोशिश होनी चाहिए लेकिन दोनों हाथ से ताली देखिए खामे नही का जो अभी पिछला संदेश उनूहने दिया जो उन्हो ने नमाज अदा करवाई उनके हाथ में जो गन थी उसमें मैंसेज साफ था इसराइल को पूरी दुनिया को उन्होंने मैंसेज देना था वो दे दिया पुतिन खामे नही के साथ कड़े हैं तैय करके वापस लोटते हैं और उसके बाद इसराइल क्या करता है ये अपने आप में तैय कर देगा कि कहा जा रहा है मामला क्या इसराइल फिचा एह चक्रा है एरान पर हमले से और अगर ये सारी चीजे बाचित होती है तो फिर इसके बाद आगे इसरील का अगला कदम क्या होगा और एरान भी इसे लेकर क्या सोचता है इस पर लगातार हम आपको अपडेट देते रहे हैं और आगे भी हम अपडेट देते रहेंगे हमारे साथ पर